आज की इस वीडियो में हम जानेंगे BAADI bavasir यानी External piles और Khooni bawasir यानी internal piles, ये दोनों में क्या अंतर है। दोस्तों, एक्सटर्नल haemorrhoids या External piles या BAADI bavasir, ये दोस्तों सूजन आ जाती है गुदे की जगह पे बाहर की बाजू में, ये सूज जाते, फूल जाते, कभी कभार ये हल्का सा दर्द भी दे सकते और खरोच के कारण हल्का सा ब्लीडिंग हो सकता है, लेकिन अक्सर ये ब्लीडिंग नहीं करते। उसकी तुलना में जब हम बात करते हैं Khooni bavasir यानी internal piles या इंटरनल haemorrhoids, तो ये दोस्तों ये इंटरनल haemorrhoids ब्लड सप्लाई में बहुत रिच रहता है और इसके कारण जब ये फूटते हैं तो ब्लीडिंग ज़्यादा होता है। यदि ये internal piles या Khooni bavasir प्रोलैप्स होके बाहर अटक जाते हैं कठोर मल आने के कारण या फिर जोर लगाने के कारण, तो फिर एक खून का गट्ठा जमा होने के कारण बहुत भयानक दर्द देते हैं और कभी-कभी ये ब्लीडिंग इतना ज़्यादा होता है कि मरीज़ को कमज़ोरी का भी महसूसपन हो सकता है। तो ये था अंतर Khooni bavasir यानी internal piles और एक्सटर्नल haemorrhoids यानी BAADI bavasir. ऐसी और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन Piles मस्से bawaseer यानी haemorrhoids के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिए।